नमस्कार दोस्तों, मैं शिवम कुशवाहा आपका स्वागत करता हूं pro guide CS channel में। तो आप देख रहे हैं microsoft office Word 2007। तो जो हमारा पिछला वीडियो लेक्चर था उसके अंदर हम लोगों ने जो होम स्क्रीन का ऑप्शन है, होम के अंदर जितने भी ऑप्शन है इनका हमने यूज़ करा था। ये होम के अंदर जितना ऑप्शन है, ये सेलेक्ट, पैराग्राफ, स्टाइल और ये सब जो भी हमने ऑप्शन है इनका ये सबका यूज़ कर लिया था। आज हम लोग देखने वाले हैं इंसर्ट। इंसर्ट का मतलब क्या होता है, कुछ भी डालना। तो हम लोग क्या है, ये जो हमारा पेज है इसके अंदर हम लोग जैसे टेबल डालना है, पिक्चर लगाना है, शेप डालना है, कुछ भी हमें क्या करना है, डालना है, मतलब इंसर्ट करना है। तो हम लोग इंसर्ट के अंदर अप्लाई करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे पेजेस आ रहा है, तो पेजेस के अंदर हमें कुछ डालना है तो उसके लिए यहाँ पे पेजेस ऑप्शन दिया हुआ है, ठीक। तो चलिए यहाँ पे देखिए पहला ऑप्शन आ रहा है कवर पेज। कवर पेज क्या होता है, जो आप बुक लेते हैं उसका जो पहला मोटा वाला पेज होता है उसको हम लोग कवर पेज बोलते हैं। तो उसको लगाने के लिए आपको क्या करना है, यहाँ पे क्लिक करेंगे। क्लिक करते ही आपको यहाँ पे बहुत सारे यहाँ पे कवर पेज का जो सैंपल है वो दिखाया जाएगा। तो देखिए यहाँ पे मैं है ये वाला ले रहा हूँ। तो देखिए यहाँ पे ये पेज कवर पेज ऐड हो गया यहाँ पे, ये इस तरीके से होता है। और अगर आप चेंज करना चाहते हैं तो यहाँ से क्लिक करेंगे आप, चेंज हो जाएगा। तो ये आप जब बुक लेते होंगे उसमें पहले ही पेज में ऐसा कुछ रहता होगा जिसमें थोड़ा बहुत डिटेल लिखा रहता है, ऑथर का नाम और पब्लिशर का नाम, बेसिक जो जानकारियाँ हैं वो इसी में लिखी रहती है। तो इस तरीके से आप क्या कर सकते हैं, कोई भी जो कहने का मतलब है कवर पेज है वो आप ले सकते हैं। आ, इसके बाद इसको अगर हटाना है तो आप क्या करेंगे, यहाँ पे कवर पेज पे क्लिक करेंगे और देखिए यहाँ पे रिमूव करंट कवर पेज, ये मैंने क्लिक करा, देखिए वो हट चुका है। लगाने के लिए आप सेलेक्ट कर देंगे तो सेलेक्ट हो जाएगा, लग जाएगा, ठीक। तो ये हो गया हमारा पेज कवर। फिर आता है ब्लैंक पेज। ब्लैंक पेज क्या होता है, जैसे ये एक ब्लैंक पेज है, खाली पेज, उसको ऐड करना है तो उसके लिए हम लोग ब्लैंक पेज का यूज करते हैं। इसमें हम लोग क्लिक करेंगे, देखिए क्लिक करा तो यहाँ पे एक ब्लैंक पेज आ गया। ये लाइन आ रही है क्योंकि हम लोगों ने यहाँ पे ये ऐड करा इस वजह से, बाकी ये नहीं आती। तो अभी इसे हम लोग अगर ब्रेक पेज यूज़ करेंगे तो नहीं आएगी, देखिए यहाँ पे ये। तो दोनों का लगभग काम सेम ही है, पर अभी ब्लैंक पेज क्या होता है, जहाँ से हम लोग सेलेक्ट करेंगे वहीं पे एक पेज ब्लैंक हो जाएगा, उसका नीचे का पूरा कंटेंट नीचे चला जाएगा। इसका एक शॉर्टकट की जो शॉर्टकट की बोलें तो वो है कंट्रोल और इंटर। देखिए मैं यहाँ पे एक इन दोनों पेज के बीच में, यहाँ पे इन दोनों पेज के बीच में एक पेज ऐड करना चाहता हूँ। हम लोग क्या करेंगे, कंट्रोल और इंटर दबा देंगे तो ये एक ब्लैंक पेज ऐड हो जाएगा। तो ब्लैंक पेज कैसे ऐड करना है समझ में आ गया होगा। ऐसे आप यहाँ से भी ब्लैंक पेज पे क्लिक करके या ब्रेक पेज ब्रेक करके आप ले सकते हैं। फिर आता है यहाँ पे कवर पेज, आपको समझ में आया होगा, पेजेस वाले सारे ऑप्शन समझ में आए होंगे। फिर आता है मेन, सबसे ज़्यादा यूज होने वाला ये टेबल वाला ऑप्शन। तो आपको टेबल कैसे ड्रॉ करनी है इसके लिए हम लोग आगे बताते हैं आपको। तो ये हमारा पेज है, इसके अंदर हमें Table Draw करनी है। तो Table Draw करने की बहुत सारी मेथड है। पहला हम लोग यूज़ करते हैं अब वो है ये नॉर्मल ड्रैग करना। यहाँ से हम लोग ड्रैग करेंगे जितने बाई जितने का, देखिए यहाँ पे उतने बाई उतने का ड्रैग हो जाएगा। जैसे कि मैं यहाँ पे इतना यहाँ से खींच के इसको हम लोग बड़ा भी कर सकते हैं। तो इस तरीके से अगर आप नॉर्मल ड्रैग करना चाहें तो यहाँ से ड्रैग कर सकते हैं। फिर अगला बताते हैं आपको। तो अगला यहाँ पे है जो नंबर वाइज होता है। जैसे इंसर्ट टेबल में क्लिक करेंगे, फिर यहाँ पे टेबल का रो नंबर और कॉलम नंबर डाल देंगे, कितने रो चाहिए कितने कॉलम चाहिए। तो रो किसको बोलते हैं, रो बोलते हैं जो ये होता है, ठीक। और कॉलम किसको बोलते हैं, जो ऐसा ऐसा होता है, जैसे वन टू, ये यहाँ पे वन और टू, टू कॉलम हो गए। रो किसको बोलेंगे, जो यहाँ पे ऐसे ऐसे होता है, one two three four five six. और कॉलम बोलेंगे उसको जो ये वन है और ये टू है, केवल दो कॉलम में बटा हुआ है और यहाँ पे छः या आठ वो है रो है। तब हम लोग क्या करना है, यहाँ पे हमें दो या तीन कर देते हैं, हमें तीन कॉलम चाहिए और यहाँ पे हमें नौ रो चाहिए और ओके कर देंगे। देखिए यहाँ पे तीन कॉलम हो गए, एक दो तीन, और रो कितने हो गए नौ। तो इस तरीके से आप क्या कर सकते हैं, टेबल को ड्रॉ कर सकते हैं। फिर और इसके अलावा भी मेथड है ऐड करने के लिए, तो इंसर्ट पे जाएंगे, टेबल पे जाएंगे और फिर आता है ड्रॉ टेबल। ड्रॉ टेबल में क्या होगा, आप लाइन खींच के अपने से ड्रॉ कर सकते हैं। जैसे मैं इतना बड़ा एक बॉक्स लेता हूँ, इसके अंदर हमें ये एक लाइन डाला मैंने, यहाँ से एक डाला, तो ये बन गई एक रो। आप चाहें तो और भी ड्रैग कर सकते हैं, यहाँ पे ये मैंने ड्रैग कराई है, ठीक। तो आप ऐसा नॉर्मल भी ड्रैग कर सकते हैं। तो इस तरीके से भी होता है। फिर आगे बढ़ते हैं, डबल क्लिक कर देंगे जहाँ खाली जगह है तो आपका ये जो सेलेक्ट है वो बंद हो जाएगा। फिर अगला ऑप्शन आता है टेबल ऐड करने के लिए एक्सेल स्प्रेडशीट। एक्सेल स्प्रेडशीट होती है जो हम लोग माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल यूज करते हैं, जो कुछ इस तरीके से दिखता है ये। तो ये जैसे ये एक्सेल जो है सीट ऐड करने के लिए हम लोग क्या करेंगे, एक्सेल जैसे यहाँ पे जाएंगे हम लोग और ये टेबल्स इंसर्ट एक्सेल स्प्रेडशीट, देखिए यहाँ पे एक एक्सेल स्प्रेडशीट आ जाएगी, ठीक। कहाँ गया ये, सॉरी ये हमारा ये खुल गया था। तो देखिए यहाँ पे ये एक एक्सेल स्प्रेडशीट आ गई। एक बार और करके दिखा देते हैं। ये मैंने टेबल में क्लिक करा, एक्सेल स्प्रेडशीट में क्लिक करेंगे तो यहाँ पे ये आ जाएगी। तो ये एक और विंडो खुल जाएगी, आपको ध्यान देना है जब आप इसके अंदर जो भी लिखेंगे वो इस टेबल के अंदर आ जाएगी। जैसे मैं यहाँ पे अगर लिखता हूँ सीरियल नंबर, फिर मैं लिखता हूँ यहाँ पे नेम, ठीक, मैंने इतना लिख दिया है। अब मैं इसको क्लोज कर देता हूँ। तो ये देखिए यहाँ पे जो हमारी एक्सेल स्प्रेडशीट है इसके अंदर यहाँ पे सीरियल नंबर और नेम आ चुका है। तो आप लिखेंगे वहाँ पे और ऐड यहाँ पे होगा। जैसे डबल क्लिक करेंगे फिर से ये खुल जाएगा। ये देखिए यहाँ पे कहाँ गया, ये देखिए इसको ऐसा बड़ा भी कर सकते हैं यहाँ से। तो ऐसा आप क्या करेंगे, यहाँ पे लिखेंगे और यहाँ पे क्लिक कर देंगे तो ये वापस से नॉर्मल हो जाएगा। ये डबल क्लिक करा मैंने, यहाँ से इसको ऐसे खींच के बड़ा भी कर दूंगा, ये थोड़ा वो हो रहा है, ठीक। तो आपको डबल क्लिक कर करके जितना भी आपको ऐड करना है, नेम हो गया, सर नेम हो गया और लास्ट नेम हो गया, तो इस तरीके से आप क्या कर सकते हैं, ऐड कर सकते हैं और आप कहीं भी खाली जगह में क्लिक कर देंगे तो ये ऐड हुआ दिखेगा आपको। तो तीसरा ये चौथा मेथड है जो ऐड करने का है कि एक्सेल आप यहाँ से ऐड कर सकते हैं। फिर आता है इसके अंदर क्विक टेबल। क्विक टेबल किसको बोलते हैं, जो पहले से बनी हुई है। जैसे यहाँ पे कुछ टेबल पहले से बनी हुई है उसका हम लोग यूज करने वाले हैं। जैसे यहाँ पे ये देखिए एग्जाम्पल के लिए ये है, ये है और भी बहुत सारे दिए हुए हैं, आप इसे यूज कर सकते हैं। मैंने यहाँ पे क्लिक करा, देखिए ये ऐड हो चुकी है। तो ये बनी बनाई है, बस आपको यहाँ पे सेलेक्ट कर करके एडिट करना है, जो भी नेम है वो आपको चेंज कर सकते हैं यहाँ पे। ठीक, तो ये हो गई पांचवी मेथड। तो चार से पांच मेथड है Table Draw करने की, आपको सारी मेथड आनी चाहिए ताकि आगे अगर कभी आपको ज़रूरत पड़े तो आप आराम से यूज कर पाएँ। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम लोग जैसे Table Draw कर लेते हैं। तो ड्रॉ करने के बाद कुछ इस तरीके से यहाँ पे टेबल टूल खुल जाता है। देखिए अब टेबल में सेलेक्ट नहीं है यहाँ पे, तो यहाँ पे कुछ नहीं आ रहा है। जैसे हम लोग टेबल को सेलेक्ट करेंगे, देखिए मैंने यहाँ पे टेबल सेलेक्ट कर लिया, तो यहाँ पे क्या खुल जाएगा, टेबल टूल्स। टेबल टूल्स का पहला ऑप्शन है डिजाइन, दूसरा ऑप्शन है लेआउट। तो डिजाइन जैसे यहाँ पे नॉर्मल टेबल है, हमें देखने में थोड़ा अच्छा नहीं लग रहा है, तो हम लोग चाहते हैं इसको थोड़ा डिजाइन में डाल दें। तो डिजाइन डालने के लिए ऐसे आप टोटल रो ऐसे सेलेक्ट करेंगे, ये इतना यहाँ पे देखिए इसके अंदर चेंज होगा। यहाँ पे मैंने टोटल रो में करा, यहाँ पे लाइनें आ गई। और लास्ट कॉलम में क्लिक करेंगे तो कॉलम भी हो जाएगा, बॉर्डर्ड कॉलम ये भी हो गया। तो ये यहाँ पे चेंज होने वाला है, आपको यहाँ पे इसको कुछ नहीं करना है, इससे कुछ खास फर्क नहीं पड़ेगा, आपको यहाँ से अप्लाई करना है। तो जैसे मैं यहाँ पे गया, देखिए छोटी सी यहाँ पे तीर बनी है। मैं आपको एक बार और समझा देता हूँ कि यहाँ पे आप इसको तभी यूज़ कर पाएंगे जब आप टेबल सेलेक्ट होगा। टेबल अगर सेलेक्ट नहीं है तो आप यहाँ पे टेबल टूल वाला ऑप्शन नहीं आएगा। देखिए यहाँ पे कोई टेबल टूल वाला ऑप्शन नहीं है। टेबल टूल वाला ऑप्शन यूज करने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, पहले टेबल को सेलेक्ट करना पड़ेगा। मैंने टेबल सेलेक्ट करा, देखिए यहाँ पे टेबल टूल खुल गया। टेबल टूल्स के अंदर यहाँ पे डिजाइन है और लेआउट है, तो हम लोग अभी डिजाइन देख रहे हैं। तो ये टेबल स्टाइल ऑप्शन जो है इसको आप इतना छेड़ेंगे नहीं तो कोई दिक्कत नहीं है, आप इससे मेन होने वाला है टेबल स्टाइल से। तो जो ये टेबल है इसके अंदर हम लोग स्टाइल अप्लाई करने वाले हैं। देखिए यहाँ पे, यहाँ पे करेंगे तो ऐसे ऐसे ड्रैग होगा। आपको क्या करना है, छोटी ये जो बड़ी सी तीर बनी इस पर क्लिक करना है। क्लिक कर देंगे तो यहाँ पे ये खुल जाएगा। तो देखिए यहाँ पे बहुत सारे हमारे पास थीम दी हुई है। ये देखिए यहाँ पे मैंने इसको ले लिया एग्जाम्पल के लिए। तो अब यहाँ पे ये हो चुका है। अब देखिए यहाँ पे जो लाइनिंग है, यहाँ पे सेंटर में भी एक लाइनिंग थी वो दिख नहीं रही। तो इस तरीके से लाइनिंग अगर नहीं है तो आप क्या करेंगे, यहाँ पे बॉर्डर देखिए, बॉर्डर यहाँ पे जाके ऑल बॉर्डर में कर देंगे। देखिए तो जितनी भी लाइनें थी वो अब अच्छे से दिख रही होंगी, ठीक है ना। तो इस तरीके से आप क्या कर सकते हैं, जो टेबल की जो कलर है, ये डिजाइनिंग है, आप चेंज कर सकते हैं। ऐसे सेटिंग में आप जाके आप चेंज कर सकते हैं कि बैकग्राउंड में कैसा चाहिए। आप एक चीज़ और कर सकते हैं, जैसे अभी मुझे यहाँ पे बस करना है मुझे, तो मैं इसको सेलेक्ट करूँगा, सेटिंग पे जाके मैं इसको अगर रेड कर दूंगा रेड हो जाएगा। नीचे आके नीचे वाले सेलेक्ट कर लूँगा, सेलेक्ट करने के बाद इसका जो सेटिंग है हम इसको येलो कर देते हैं। देखिए तो इस तरीके से आप क्या कर सकते हैं, यहाँ पे ये टेबल टूल वाला ऑप्शन अगर आप इसको यहाँ पे दिए हुए ऑप्शन आपको अच्छे नहीं लग रहे हैं तो आप क्या कर सकते हैं, यहाँ से अपने आप डिजाइन कर सकते हैं। ठीक, तो मैंने यहाँ पे सिलेक्ट करा। अब ये अगर मुझे इसके अंदर इन दोनों के अंदर चाहिए कोई कलर तो मैं यहाँ पे जाऊँगा और ये सेलेक्ट कर लूँगा। देखिए तो इस तरीके से आप क्या कर सकते हैं, डिजाइनिंग डाल सकते हैं। फिर आगे देखते हैं तो आगे यहाँ पे आपने समझा होगा कि जो बॉर्डर है उससे क्या होगा कि हमारी जो लाइनें हैं उस पर ये बॉर्डर लगेगा। आप जैसा चाहें आल बॉर्डर कर देंगे तो आल बॉर्डर लग जाएगा, और अगर आप ये करेंगे तो नो बॉर्डर, तो कोई बॉर्डर नहीं दिखेगा। देखिए यहाँ पे टेबल बनी है, कोई बॉर्डर नहीं दिख रहा है, ठीक। और एक चीज़ और देखिए, यहाँ पे हमने जैसे यहाँ पे कोई बॉर्डर अगर हम लोग यहाँ सेलेक्ट करते हैं डॉटेड बॉर्डर, अब हम यहाँ पे अगर कोई बॉर्डर लगाएंगे तो जो भी बॉर्डर है वो डॉटेड बॉर्डर है। देखिए ऑल बॉर्डर, ठीक। आप अगर यहाँ से लाइन कोई चूज कर लेते हैं, ये वाली तीन लाइन वाला, अब आप अगर यहाँ पे ऑल बॉर्डर में करेंगे, देखिए यहाँ पे तीन लाइन वाला बॉर्डर बन चुका है। ऐसे यहाँ पे अगर आप चाहते हैं जैसे, तो मैं क्या करूँगा यहाँ पे ऑल बॉर्डर में कर दूंगा। देखिए तो अब टेबल की जो बॉर्डर है मतलब लाइनें हैं वो कैसी हो रही हैं, इस तरीके से। फिर से टेबल सेलेक्ट करते हैं हम लोग, जो बॉर्डर है वो चूज कर लेते हैं, ये वाला, ये ठीक रहेगा। ये मैंने लिया और ऑल बॉर्डर में क्लिक कर लेंगे। देखिए यहाँ पे ऑल बॉर्डर, ये देखिए तो जो हमारी जो टेबल है उसका जो बॉर्डर है वो कुछ इस तरीके से हो चुका है। तो इस तरीके से आप क्या कर सकते हैं, बॉर्डर लगा सकते हैं। शेडिंग मैंने बताया, शेडिंग क्या होती है, जो कलर होता है आप कलर ले सकते हैं। और इसके बाद आता है यहाँ पे पेन कलर। हाँ, ये पेन कलर कौन सा कलर होगा, ये जो बॉर्डर हमने लिया है इसका कलर होगा। देखिए यहाँ पे हमने बॉर्डर लिया, इसको सेलेक्ट करेंगे, पहले टेबल को सेलेक्ट करेंगे। सेलेक्ट करने के बाद फिर हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पे पेन कलर ले लेंगे, हम ले लेते हैं इसको रेड ही ले लेते हैं। तो मैंने क्या करा, रेड कलर पेन ले लिया है। और जो हमारी लाइनें हैं वो किस कलर की आनी चाहिए, वो लाइनें होनी चाहिए इस तरीके से। और हम लोग कर देंगे ऑल बॉर्डर। देखिए अब यहाँ पे कलर नहीं चेंज हुआ, क्यों नहीं हुआ, पेन कलर रेड और ये बॉर्डर देखिए, तो ये हो गया हमारा रेड कलर का टेबल, ठीक। तो ऐसे ही आप क्या कर सकते हैं, जैसा चाहिए आपको टेबल के अंदर डिजाइन वो आप अप्लाई कर सकते हैं। फिर आता है यहाँ पे ड्रॉ Table. ड्रॉ Table क्या होती है कि ये जो टेबल का बॉर्डर है उसको ड्रॉ करने का काम आएगा। देखिए यहाँ पे, यहाँ में मैंने लिया, यहाँ से मैंने यहाँ पे ड्रॉ कर दिया। ये देखिए ये इस तरीके से क्यों आई, क्योंकि जो हमने यहाँ पे जो लाइन लिया है वही ड्रॉ होगी। तो अगर हम लोग नॉर्मल लेते हैं तो नॉर्मल आएगी। सॉरी ये दिख नहीं रही, दूसरी लाइन देखते हैं। ये तो ये हो गई। तो आपको क्या करना है, समझ गए होंगे आप कि जो ड्रॉ बॉर्डर है उससे क्या होगा कि हम लोग क्या कर सकते हैं, कहीं भी लाइन खींच सकते हैं और जो बॉर्डर है उसका कलर जो है और डिजाइन चेंज करना है तो हम लोग ये यहाँ से कर सकते हैं। रेड कलर, मैंने रेड कलर दिया और यहाँ पे ड्रॉ कर देंगे। ये देखिए, सॉरी ड्रॉ नहीं और ये, ये हो गया।
तो इस तरीके से आप कर सकते हैं। इरेज करने के लिए आप जैसे यहाँ पे दो लाइनें एक्स्ट्रा हो गई, मैंने इस पर क्लिक करा, इस पर क्लिक करा, ये करा और ये, इससे क्या होगी कि हमारी जो लाइन है वो डिलीट हो जाएगी। देखिए यहाँ पे ये जगह हो चुकी है। तो इरेजर से क्या होगा, आपका जो टेबल है वो ड्रॉ हो जाएगा। अगर आप इरेजर यूज कर रहे हैं तो आपको खाली जगह में क्लिक करना है। बाई चांस अगर ये इरेजर खाली जगह पे हट नहीं रहा है तो आपका क्या करना है, वापस इरेजर पे क्लिक कर देंगे। जैसे मैंने यहाँ पे इरेजर लिया, अब मैं यहाँ पे कुछ हो नहीं रहा है तो मैं इरेजर पे क्लिक कर दूंगा तो ये वापस हट जाएगा। तो इस तरीके से आपको यूज करना है। अगर कुछ नहीं बने तो आप कमेंट करके, या हमारा WhatsApp, Telegram नंबर और बहुत सारे नंबर दिए हैं तो आप उसको यूज करके हमें कमेंट करके पूछ सकते हैं या फिर मैसेज करके पूछ सकते हैं। ठीक, तो ये हो गया ड्रॉ बॉर्डर में आपको क्या क्या करना है समझ आया। एक एक करके वापस मैं रिवीजन करा देता हूँ। सबसे पहले यहाँ पे आता है टेबल की जो हमारा बॉर्डर है उसकी बॉर्डर की लाइन हो गई। तो यहाँ से हम लोग लाइन चेंज करेंगे। लाइन का फिर यहाँ पे मोटापा चेंज करेंगे, कितनी मोटी होनी चाहिए। जैसे मैंने यहाँ पे ये ले लिया डॉटेड लाइन, अब इस लाइन का जो मोटापा है वो इतना होना चाहिए। अब यहाँ पे अगर हम ड्रॉ करेंगे देखिए कितना मोटा मोटा आ रहा है। तो यहाँ से लाइन लेंगे और यहाँ से नीचे वाला जो ऑप्शन है इसे हम लोग लाइन का मोटापा लेंगे, कितनी मोटी होनी चाहिए। <clears throat> फिर आता है पेन कलर, तो लाइन का कलर हम लोग चेंज करेंगे। लाइन का कलर हमने लिया और ड्रॉ करेंगे, देखिए रेड कलर का आ रहा है। तो ये कब आएगा, जब आप ड्रॉ टेबल वाला ऑप्शन यूज करेंगे। ठीक, और बाई चांस अगर पूरे में लगाना है तो हम लोग क्या करेंगे, पूरी टेबल सेलेक्ट कर लेंगे, ड्रॉ टेबल में क्लिक करेंगे और ऑल बॉर्डर में कर देंगे। तो देखिए पूरा जो बॉर्डर है वो जैसा यहाँ पे सेलेक्ट है उसी हिसाब से ये ड्रॉ हो चुका है। तो आपको इसको प्रैक्टिस करना है, अगर नहीं बने तो आप हमें कमेंट करके या फिर आप जैसे मैंने बताया आप पूछ सकते हैं। ठीक, और ये आपको समझ में आया होगा। कल हम लोग देखने वाले हैं जो ये लेआउट वाला ऑप्शन है। लेआउट के अंदर बहुत ज़्यादा ऑप्शन है, आप एक एक करके पढ़ेंगे हम लोग तो सारा चीज़ समझ में आ जाएगा। अभी के लिए बस इतना ही, और कोई क्वेश्चन हो सवाल हो आप कमेंट करके पूछिएगा। धन्यवाद।